आज के वीडियो में मैं बना रही हूँ Maggi, जो कि सबकी फेवरेट है, लेकिन दो अलग तरीकों से। नमस्ते, ChatoriChetna में आपका स्वागत है और ये Maggi टू वेज वाला वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर ChatoriChetna को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कीजिए, बेल आइकन मत भूलिएगा। पहले से सब्सक्राइब कर लिया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। Maggi को बॉईल करना है, लेकिन ओवर बॉईल नहीं कर देना, नहीं तो ये रेसिपीज में खिचड़ी बन जाएगी Maggi की। अब ये बॉईल करने के बाद मैंने इस पर ठंडा पानी भी डाल लिया था। सबसे पहले बना रहे हैं aglio e olio Maggi. इसके लिए पैन में ऑयल गर्म किया है और फिर डाला है गार्लिक। कुछ सेकेंड्स गार्लिक को सौटे करने के बाद Maggi मसाला डाल देना है। अब हमने इसमें ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स डालने हैं। Maggi बनाते हुए मुझे याद आ रहा था कि मैं फर्स्ट या सेकेंड ग्रेड में थी और तब नेस्ले ने एक कैंपेन चलाई थी कि स्कूल्स में जब भी टीचर्स को किसी बच्चे का काम अच्छा लगता था नोटबुक के अंदर, तो वो गुड लिखने की बजाय Maggi स्टिकर देते थे। और फाइनल रिजल्ट के टाइम तक जिस बच्चे के सबसे ज़्यादा Maggi स्टिकर्स होते थे नोटबुक्स में, उसको एक स्पेशल बड़ा वाला हैम्पर मिलता था जिसमें नेस्ले की बहुत सी चीज़ें होती थी, मैगीज़ होती थी बहुत ज़्यादा। एंड I still remember कि बहुत टफ कंपटीशन था, हम हर रोज़ अपने स्टिकर्स काउंट करते थे और साल के एंड में मुझे वो हैम्पर मिला था। मैंने अभी ब्रोकली और चेरी टोमेटोज़ डाले हैं, थोड़ा सा सौटे कर रही हूँ इनको, ऑप्शनल है, थोड़ी गिल्ट कम हो जाएगी, नहीं तो सिर्फ मैदा ही खा रहे हो। अब जब ये थोड़े से सौटे हो जाएं तो जो हमने बॉईल कर दी थी Maggi, ओवर बॉईल नहीं करनी, बस देख लेना, वो डाल देनी है और अच्छी तरह से टॉस करना है। अब इसे पिछले वीडियो में हमने सूजी से ब्रेड बनाई थी जी, नहीं देखी तो देखिए, उसमें जो सवाल पूछे थे उनके जवाब है इम्तिहान और गिरदा। कुछ शाउट आउट्स देना चाहती हूँ। परमजीत पंजाब से, अस्मिता महाराष्ट्र से, सहजदीप हरियाणा से, नूपुर अफ्रीका से, बहुत बहुत बधाई हो। एक बात बताऊँ, ये वीडियो शूट करने के लिए आज Maggi मंगाई थी मैंने, नहीं तो हम लोग घर पर Maggi ही नहीं मंगाते। पड़ी होती है तो ऐसा लगता है कि कुछ और क्या बनाना, यही बना लो। इसकी पॉपुलैरिटी का राज ही ये है, कन्वीनियंस, जल्दी जल्दी बन जाती है, लेकिन है तो अल्टीमेटली आपको पता ही, कभी-कभी खाने वाली चीज़। बस हल्के हाथ से टॉस करने के बाद ऑलिव ऑयल डाला था और अब चीज़ डाल रही हूँ। Aglio e olio Maggi है रेडी। दूसरी वाली Maggi है मेरी दादी स्पेशल Maggi. Maggi को बॉईल करना है और बॉईल करते हुए ही मसाला डाल देना है। एक पैकेट Maggi बना रहे हो तो दो पैकेट मसाला डालना है इसमें, क्योंकि हम इसमें पनीर डालने वाले हैं तो ज़्यादा ब्लैंड ना हो जाए, इसलिए शुरू में ही मसाला तेज़ रखेंगे। ओवर बॉईल नहीं करना है, कुछ हद तक बॉईल करना है, लाइक 80% डन, और फिर उसे साइड पर रख देना है। ऐसा दिखेगी थोड़ी देर के बाद ही, पानी होगा थोड़ा सा चाहिए और Maggi जो है उसकी खिचड़ी नहीं बनी होगी। इसके बाद एक पैन में ज़रा सा ऑयल लिया है, उसमें बारीक कटा हुआ प्याज डालना है और प्याज को थोड़ी देर के लिए पका लेना है, सौटे कर लेना है। मेरा एक और फेवरेट गाना है, ना मुँह छुपा के जियो और ना सर झुका के जियो, अगले हफ्ते के वीडियो में शाउट आउट के लिए बस इस गाने की अगली लाइन को पूरा कर दीजिए कमेंट सेक्शन में। जब भी आंसर्स देते हैं अपना नाम और शहर साथ में ज़रूर लिखिएगा। सौटे किए हुए प्याज में मैंने डाल दिया है ग्रेट किया हुआ पनीर। मैं कभी-कभी सोच के हैरान होती हूँ कि हमें लगता था हम Maggi खा रहे हैं बहुत टेस्टी सी, असली में दादी हमारे लिए प्रोटीन का बंदोबस्त भी कर देती थी Maggi के अंदर ही। इतना सारा पनीर होता था उसमें, लेकिन टेस्ट ओवरऑल Maggi का ही आता था। तो पनीर को थोड़ा सा सौटे किया है। अब उसके बाद वो जो Maggi थी बनी हुई ऑलमोस्ट सूपी Maggi, वो इसमें डाल देनी है और अब कंबाइन करना है दोनों चीज़ों को। इस वक्त हो सकता है आपको लग रहा हो कि पनीर अलग हुआ हुआ है, Maggi अलग है, ये कंबाइन कैसे होंगे। फ्लेम जो है मीडियम रखना और जैसे कि मैंने कहा था Maggi को ओवर कुक मत होने देना। धीरे धीरे से पनीर जो है Maggi के साथ समा जाएगा और बहुत ही डिफरेंट लुकिंग डिश बन जाएगी। ये देखो, अब इसमें बहुत सा धनिया डाला है एंड I remember कि वो पालक डालती थी बहुत सारी पालक वाले सीज़न में। अभी इस वक्त शाम हो गई थी तो मैंने सोचा क्या हार्वेस्ट करनी, तो धनिया डाल दिया मैंने। आप दोनों चीज़ें try कर सकते हो, पालक डाल दोगे और न्यूट्रिशियस हो जाएगी। ये था उनका सीक्रेट इंग्रेडिएंट जो हमें बहुत बाद में पता चला, क्योंकि पापा सेम तरह से बनाते थे उनसे पूछ पूछ कर, बस वो लास्ट में घी मिस कर देते थे और हम कहते थे कि पापा आपकी Maggi का टेस्ट जो है वो माता जी की Maggi जैसा नहीं आ रहा। एंड फाइनली एक दिन हमने देखा कि लास्ट में वो घी का एक चम्मच डालती थी। तो on popular demand two Maggi recipes. ज़्यादा सब्जियां नहीं डाली हैं क्योंकि Maggi लवर्स टर्न ऑफ हो जाते हैं इतनी सारी सब्जियों को Maggi में देखकर।
मुझे कमेंट्स में लिखकर बताइए कि आप पहले कौन सी रेसिपी try करेंगे, aglio e olio वाली Maggi या मेरी दादी की पनीर वाली Maggi. मुझे आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। अपना बहुत सारा ध्यान रखिए। Bye bye.